नमस्कार, सुप्रभात और स्वागत है आपका। आज हम अध्याय नौ आनुवांशिकता एवं जैव विकास के अंतर्गत लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को समझेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। हम लिंग निर्धारण को किस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं? लिंग निर्धारण एक जैविक प्रणाली है जो कि एक जीव में यौन विशेषताओं के विकास को निर्धारित करती है। अर्थात हम जानते हैं कि जीवों में विभिन्न प्रकार की जैविक प्रणालियाँ चलती हैं, उसी में से एक लिंग निर्धारण की प्रक्रिया भी है जो जीवों में किस प्रकार की यौन विशेषताएँ विकसित होगी, क्या वह नर होगा या वह मादा के रूप में विकसित होगा, इन विशेषताओं को निर्धारित करने के लिए जो हमारे शरीर में प्रणाली होती है उसी को हम लिंग निर्धारण की प्रणाली कहते हैं। आइए आगे देखते हैं। इस बात की चर्चा हम कर चुके हैं कि लैंगिक जनन में भाग लेने वाले दो एकल जीव किसी न किसी रूप में एक दूसरे से भिन्न होते हैं, जिसके कई कारण हो सकते हैं। जो लिंग, लैंगिक जनन में भाग लेने वाले जीव हैं वो जनरली वहाँ पर सामान्यतः वहाँ पर दो जीव जो होते हैं, नर और मादा, वो इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं। तो वो दोनों जीव जो होते हैं वो एक दूसरे से किसी न किसी रूप में भिन्न होते हैं, चाहे उनमें अनुवांशिक विभिन्नताएँ हों, चाहे उनमें शरीर क्रियात्मक विभिन्नता हो, या इस प्रकार की कोई भी विभिन्नता उन दोनों जीवों में होगी जो कि लैंगिक जनन में भाग ले रहे हैं। तो जो नवजात शिशु है उसका लिंग निर्धारण किस प्रकार से होगा? अलग-अलग स्पीशीज़ या अलग-अलग प्रजाति जो होती हैं उसके लिए अलग-अलग युक्ति यहाँ पर अपनाते हैं लिंग निर्धारण के लिए। जैसे हम यहाँ उदाहरण के लिए देखें, कुछ पूर्ण रूप से कुछ जीव जो होते हैं वो पूर्ण रूप से पर्यावरण पर निर्भर करते हैं, इसलिए कुछ प्राणियों में जैसे कुछ सरीसृप में लिंग का जो निर्धारण होता है वो निषेचित अंडे के ऊष्मा ताप पर निर्भर करता है कि संतति नर होगी या मादा होगी। या लिंग या अर्थात ये कह सकते हैं कि जो सरीसृप वर्ग के जीव होते हैं उनमें हम जानते हैं कि बाह्य परिवर्धन होता है। जो नवजात हो होता है उसका परिवर्धन एक अंडे के रूप में, निषेचित अंडे के रूप में होता है, शरीर से बाहर होता है। तो उस अंडे को तापमान किस प्रकार का मिल रहा है, तापमान के आधार पर, उसको मिलने वाले तापमान के आधार पर निर्धारित होता है कि वो अंडा नर होगा या मादा के रूप में जन्म लेगा।
उसी तरीके से एक और अन्य उदाहरण हम देखें, घोंघे या ये जिसको हम ऐसे जीव जिन मोलस्का या जो मोती निर्माता जीव हैं, इनको हम घोंघे या सीपी के नाम से जाने जाते, जानते हैं। जैसे कुछ प्राणी अपना लिंग बदल सकते हैं, जो कि इस बात का संकेत है कि इनमें लिंग निर्धारण अनुवांशिक नहीं होता है, यानी कि जन्म के बाद जब इनमें जो भी लिंग हो, मिलता है इनको, या तो ये नर या मादा होते हैं, ये अपने जीवन में अपने लिंग को बदल सकते हैं सामान्यतः एक सामान्य प्रक्रिया के द्वारा। अर्थात इस बात से यह आ, पता चलता है कि जो जीवों, इन जीवों में जो लिंग निर्धारण होता है वो आनुवांशिक नहीं होता है। अब हम बात करें मानव में लिंग निर्धारण। मानव में लिंग निर्धारण आनुवांशिक आधार पर होता है। मानव में जो लिंग निर्धारण होता है वो वातावरण के अनुसार नहीं होता है, जबकि वह आनुवांशिक आधार पर होता है। आनुवांशिक या हमारे जो आंतरिक गुण होते हैं, जो हमारे जीन्स होते हैं, उनके आधार पर हमारा लिंग निर्धारण होता है। दूसरे शब्दों में जनक जीवों से वंशागत जीन ही इस बात का निर्णय करते हैं कि संतति लड़का होगा अथवा लड़की होगी, यानी कि हमारे जो जनक हैं उनसे हमें किस प्रकार के जीन मिले हैं उसी आधार पर निर्धारित होगा कि संतति जो है वो लड़का होगी या लड़का होगा या लड़की होगी। परंतु अभी तक हम मानते रहे हैं कि दोनों जनकों से एक जैसे जीन सेट संतति में जाते हैं। हम ये अभी तक ये मान, मानते आ रहे हैं कि हमें माता और पिता से दोनों से एक ही प्रकार के लक्षण मिलते हैं, एक ही प्रकार के जीन, एक ही प्रकार के गुणसूत्र मिलते हैं, ऐसा हम मानते आ रहे हैं। यदि यह शाश्वत नियम है, यदि ऐसा ही नियम है कि हमें दोनों माता और पिता से दोनों से एक प्रकार के ही जीन्स मिलते हैं, तो फिर लिंग निर्धारण वंशानुगत कैसे हो सकता है? तो फिर तो सभी जीव एक जैसे ही होने चाहिए। जन्म लेने वाला शिशु जो है वो लड़का और लड़की फिर कैसे हो गया, यदि उसको माता और पिता से एक ही प्रकार के गुणसूत्र या एक ही प्रकार के जीन्स या एक ही प्रकार के लक्षण मिले हैं, तो फिर जन्म लेने वाला शिशु जो है वो नर या मादा किस प्रकार होगा? आइए इस बात की भी हम पड़ताल करते हैं। मानव गुणसूत्रों के बारे में बात करते हैं।
मानव गुणसूत्र पूर्ण रूपेण युग्म में नहीं होते हैं, अर्थात जो नर और मादा के जो गुणसूत्र होते हैं, जो स्त्री और पुरुष के गुणसूत्र होते हैं, वो पूर्ण रूप से युग्म में नहीं होते हैं, यानी कि सभी जोड़े उनके एक जैसे नहीं होते हैं। ठीक है, फिर अगली बात हम करते हैं, मानव में अधिकतर गुणसूत्र माता और पिता के गुणसूत्रों के प्रतिरूप होते हैं। जो हमारे अंदर गुणसूत्र होते हैं वो हमारे माता और पिता के गुणसूत्रों के प्रतिरूप ही होते हैं, उनकी कॉपी ही होती है जो हमें हमें जन्म से ही प्राप्त हो जाती है। आगे हम बात करते हैं, जो गुणसूत्र हमें मिलते हैं वो इनकी संख्या कितनी होती है? बाईस जोड़े होती है। परंतु एक युग्म में लिंग गुणसूत्र, एक एक युग्म जिसे हमें हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं, वो सदा पूर्ण जोड़े में नहीं होता है। यानी कि मनुष्य में जो बाईस जोड़े होते हैं, बाईस जोड़े होते हैं, उनको हम कायिक गुणसूत्र कहते हैं और ये नर और मादा में लगभग एक समान ही होते हैं, इनमें कोई अंतर नहीं होता है। लेकिन जो एक जोड़ा एक जोड़ा नर और मादा में लिंग गुणसूत्र होता है, जो वास्तविक रूप से लिंग के निर्धारण में भाग लेता है, वह नर और मादा अर्थात स्त्री और पुरुष में भिन्न भिन्न प्रकार का होता है। स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है तथा दोनों एक्स कहलाते हैं। यानी कि अगर हम स्त्री का के गुणसूत्र के बारे में बात करें तो 22 जोड़े 22 जोड़े कायिक गुणसूत्र होते हैं और एक जोड़ा और जो होता है, एक जोड़ा एक जोड़ा जो होता है वह लिंग गुणसूत्र के रूप में होते हैं और ये दोनों ही लिंग गुणसूत्र एक समान आकृति के होते हैं, दिखने में एक जैसे होते हैं, जिनको हम एक्स एक्स गुणसूत्र के नाम से जाने जा, जानते हैं। दोनों ही गुणसूत्र जो जोड़े के लिंग गुणसूत्र होते हैं वो दोनों एक समान एक आकृति के होते हैं, अर्थात इन दोनों को एक्स गुणसूत्र के नाम से जाना जाता है। वहीं पर अगर हम नर के बारे में बात करें तो नर में जो बाईस गुण जो गुणसूत्र जो होते हैं, बाईस जोड़े, वो कायिक गुणसूत्र होते हैं। वहीं जो अंतिम जोड़ा होता है, तेईसवां जोड़ा, वहाँ पर दो लिंग गुणसूत्र होंगे, लेकिन ये दोनों लिंग गुणसूत्र जो है यह आकृति में भिन्न होते हैं। इसमें एक तो स्त्री के समान ही एक्स गुणसूत्र होता है, वहीं दूसरा जो होता है वह वाई गुणसूत्र होता है।
यह आकार में छोटा होता है और इसके कारण इसको एक्स ना कहकर वाई गुणसूत्र कहते हैं। अर्थात पुरुष में जो ते गुणसूत्रों का तेईसवां जोड़ा, जिसको हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं, उसमें जोड़े के दोनों गुणसूत्र समान न होकर भिन्न होते हैं और उसमें क्रमशः एक को एक्स और दूसरे को वाई के नाम से जाना जाता है। यहाँ हम इस बात को पढ़ भी सकते हैं, लेकिन पुरुष नर में यह जोड़ा परिपूर्ण जोड़ा नहीं होता है। इसमें एक गुणसूत्र सामान्य आकार का एक्स होता है तथा दूसरा गुणसूत्र होता है जिसे हम वाई के नाम से जानते हैं। अभी हमने इस बात की चर्चा की। अतः स्त्रियों में, स्त्रियों की स्थिति क्या हो गई? एक्स एक्स तथा पुरुष को हम एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। क्या अब हम एक्स और वाई गुणसूत्र का वंशानुगत पैटर्न बता सकते हैं? तो बिल्कुल हम बता सकते हैं कि अब जब स्त्री का स्त्री का जो जीनोटाइप है वो एक्स एक्स प्रकार का होगा, एक्स एक्स प्रकार का होगा। वहीं पर जो पुरुष का जीनोटाइप है वो एक्स वाई प्रकार का होगा। तो अब यह गुणसूत्र इन जीवों से इनकी अगली संतति में किस प्रकार जाएंगे और किस तरीके से संत, अगली संतति का लिंग निर्धारण करेंगे, यह हम स्पष्ट कर सकते हैं। आइए देखते हैं। मानवों में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया। इस लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को हम यहाँ इस चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। यहाँ हम देखें नर और मादा, जिनमें गुणसूत्र की स्थिति कुछ इस प्रकार होगी। यहाँ पर एक्स वाई आप लिख सकते हैं, यहाँ एक्स एक्स स्थिति लिख सकते हैं। अर्थात ये जो नर है ये दो प्रकार के, जब लैंगिक प्रजनन होगा उस दौरान दो प्रकार के युग्मक पैदा करेगा, एक एक्स प्रकार का और दूसरा वाई प्रकार का। लेकिन मादा एक ही प्रकार के युग्मकों को पैदा करेगी जो कि एक्स प्रकार के होंगे, क्योंकि इसके पास सिर्फ एक्स प्रकार के ही गुणसूत्र हैं। तो ऐसी स्थिति में जब इन गुणसूत्रों, इन युग्मकों का फ्यूज़न होगा, जब निषेचन की प्रक्रिया होगी, तो यहाँ पर ये जो एक्स प्रकार का एक्स प्रकार का युग्मक जो है वह किस प्रकार के शुक्राणु से निषेचित होता है, इस बात पर अगली संतति का लिंग निर्धारित होगा। यदि ये एक्स प्रकार का जो मादा युग्मक है, यदि यह एक्स प्रकार के शुक्राणु से निषेचित होता है तो ऐसी स्थिति में आ, बनने वाली संतति, पैदा होने वाली संतति मादा होगी। वहीं पर यदि ये एक्स प्रकार का युग्मक या अंडाणु वाई प्रकार के शुक्राणु से निषेचित होता है तो ऐसी प्रकार ऐसी स्थिति में संतति जो है वह नर के रूप में जन्म लेगी। तो यहाँ पर जो लिंग निर्धारण का जो कारक है वह वाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु है, जो कि नर के द्वारा बनाया जाता है, नर के द्वारा बनाया जाता है। चूँकि क्योंकि नर की जो अनुवांशिक स्थिति होती है वो एक्स वाई प्रकार की होती है, उसमें जो आ, जो लिंग गुणसूत्र होते हैं वो एक्स और वाई प्रकार के होते हैं, और ये वाई प्रकार का गुण गुणसूत्र ही निर्धारित करता है कि संतति नर होगी या मादा होगी। तो इस प्रकार से मनुष्य में जो लिंग निर्धारण की प्रक्रिया होती है वह गुणसूत्रीय आधार पर होती है। आइए इसकी एक बार और हम पुनरावृत्ति कर लेते हैं इस प्रक्रिया की। जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है, सामान्यतः आधे बच्चे लड़के एवं आधे लड़कियां हो सकते हैं। किसी भी दंपत्ति में जो संतान होने की आ, के चांसेस होते हैं वो या तो लड़का होगा या लड़की होगी। सभी बच्चे चाहे वह लड़का हो अथवा लड़की हो अपने अपनी माता से एक्स गुण सूत्र प्राप्त करते हैं। आप देखिए चित्र में ये जो आ, लड़की है इसने अपनी माता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त किया है, वहीं इस लड़के ने भी अपनी माता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त किया है। अतः बच्चों का लिंग निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि उन्हें उनके पिता से किस प्रकार का गुणसूत्र प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पर जैसे हम देख रहे थे कि इन दोनों में एक एक्स तो उनकी माता से मिल गया है जो कि माता के अंडाणु में स्थित है। अब इनका लड़का और लड़की होना किस बात पर निर्भर करता है कि उनको पिता से किस प्रकार का गुणसूत्र मिला है। यहाँ इस लड़की की स्थिति में उनको इस अंडाणु को एक्स गुणसूत्र युक्त स्पर्म ने निषेचित किया था, अर्थात इसको पिता से एक्स गुणसूत्र मिला और ये लड़की हो गई। वहीं पर दूसरी स्थिति में हम देखें तो इस लड़के को या यहाँ ये अंडाणु जो है इसको पिता द्वारा वाई प्रकार का जो स्पर्म था उसके द्वारा निषेचित किया गया, अर्थात इसमें एक्स और वाई प्रकार की स्थिति आ गई और अब ये लड़का हो गया। जिस बच्चे को अपने पिता से एक्स गुणसूत्र वंशानुगत हुआ वह लड़की हो गई और जिसे पिता से वाई गुणसूत्र वंशानुगत हुआ वह लड़का हो गया। तो मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया गुणसूत्र के द्वारा इसी प्रकार संपादित होती है।
आशा करता हूँ कि आपको यह प्रक्रिया समझ में आ गई होगी। इसी प्रकार से हम हमारे अध्ययन की प्रक्रिया को जारी रखेंगे। फिर मिलेंगे अगले अंक में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।